आजकल आप न्यूज़ में सब जगह देख रहे होंगे कि विशेष करके पूर्वी उत्तर प्रदेश, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में बहराइच के आसपास उन जंगलों में भेड़ियों का आतंक फैला हुआ है। आपने टीवी में भी देखा होगा और सुना होगा न्यूज़ में, एक सबसे बड़ी खबर है। और ये भेड़िए कम से कम आठ दस भेड़िए थे, जिनमें से ऐसा कहा गया है कि छह को, को तो पकड़ लिया गया है और दो चार और भेड़िए हैं जिसकी खोज में आ, पूरा जो वन रक्षक है और जितने सेना के लोग हैं लगे हुए हैं कि इसको पिंजरे में सही रूप से पकड़ लें। अब भेड़िए ने, इन भेड़ियों ने क्या किया कि कम से कम दस लोगों को मौत के नींद सुला दिया। अगर आपने न्यूज़ में देखा होगा कि किस प्रकार से न्यूज़ के अनुसार ये भेड़िए रात में आते हैं और विशेष करके छोटे बच्चों को उठा करके ले जाते हैं और वहाँ पर फिर उनको खाते हैं, काटते हैं, नाश करते हैं या जो भी है मार डालते हैं। और ये बताया गया है कि ये गले पर ज़्यादा अटैक करते हैं, विशेष करके छोटे बच्चे जो रात में सोते हैं। दो तीन महिलाओं को भी इसने गला पकड़ के ले गया और कई लोग अभी अस्पताल में हैं और घायल हैं। एक एक जो वृद्धावस्था में था 65 ईयर ओल्ड, उसका भी गला पकड़ा था, वो बोल नहीं पा रहा था, लेकिन किस तरह से उसने छुड़ा लिया अपने आप को। तो ये जो भेड़िए हैं ये आतंक मचा के रखे हुए हैं और कईयों के जीवन से ये खेल खिलवाड़ कर रहे हैं, नाश कर रहे हैं, मार डाल रहे हैं। और इस प्रकार से हम देखते हैं कि एक आतंक बचा के रखा हुआ है इन भेड़ियों ने। अब मुझे नहीं पता आप में से कितने लोगों ने भेड़ियों को देखा होगा। अच्छा है कि ना देखें, लेकिन शायद जू में, चिड़ियाघर में इधर उधर या नेशनल जियोग्राफिकल मैगजीन में या न्यूज़ में देखा होगा किस प्रकार से भेड़िए इधर उधर भागते हैं और नाश करने की सोचते हैं। और विशेष करके ये रात में अटैक करते हैं। अब आप देखिए पिक्चर जो आपके सामने है, आ, मैंने आपके सामने यहाँ पर रखा है किस प्रकार से गुस्से में ऐसा लगता है कि बस आपको पकड़ के खा जाएगा, इसके दांत और बड़े गुस्से में है ये।
ये भेड़िए कुछ कुछ रूप से कुत्तों से मिलते जुलते हैं, लेकिन कुत्ते और भेड़िए में बहुत फ़र्क है। आप तो जानते हैं कि कुत्ते हमारे बहुत बड़े फेथफुल विश्वास योग्य एनिमल हैं, लेकिन ये भेड़िए बिल्कुल नाश करने वाले हैं और इनसे हमें आपको बहुत सतर्क रहना है, क्योंकि ये कभी भी किसी भी समय पकड़ सकते हैं और मार भी डाल सकते हैं, कईयों को मार भी डाला है। तो होशियार रहिए, सावधान रहिए, भेड़िया आ रहा है और इस भेड़िए ने सब जगह आतंक मचा आतंक मचा के रखा है, भेड़ियों का आतंक। तो आइए हम इसी के बारे में देखें कि शारीरिक रूप से तो ये बहुत खतरनाक है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। और अगर कोई भेड़िया आपको दिखाई देता तो अपने मोबाइल से पिक्चर लेने की कोशिश ना करें, क्योंकि वो एकदम से अटैक करता है और फिर घसीट के ले जाता है। मुझे तो बताने की ज़रूरत नहीं है, आपने शायद न्यूज़ में भी ये सब कुछ सुना होगा। खैर, ये तो हुई भेड़िए की बात। अब बाइबल में जब हम बाइबल के दृष्टिकोण से देखते हैं तो भेड़िए को हमेशा एक ईविल मैन या दुष्ट व्यक्ति के समान उसको बताया गया है, जो नाश करने आता है, विनाश करता है, मार डालता है और इस प्रकार से आतंक सब जगह फैलाता है। तो ईविल मैन, शैतान, एक भेड़िए के समान है जो विश्वासियों को पकड़ के आ, मार डालता है, नष्ट करने की कोशिश करता है। मैं कुछ पदों को आपके लिए पढ़ूँगा कि कुछ आदतें जो भेड़ियों की होती हैं। पहले तो मैं आपके लिए पढ़ूँगा, आ, पाया जाता है इज़ीकेल उसका 22 अध्याय और 27 पद। कई पदों को मैं आपके लिए पढ़ूँगा यहाँ पर, आ, लेकिन सबसे पहले मैं पढ़ूँगा इज़ीकेल, यहेजकेल जिसे हम कहते हैं, और उसका 22 अध्याय, 22 अध्याय का मैं आपके लिए पढ़ूँगा 27 पद। यहाँ पर कुछ भेड़िए के बारे में है। उसके प्रधान भेड़ियों के समान अहेर पकड़ते हैं और अन्याय से लाभ उठाने के लिए हत्या करते हैं और प्राण घात करने को क्या रहते हैं, तत्पर रहते हैं। किसके समान? भेड़िए के समान। जी हाँ, इसलिए बहुत जरूरी है कि हम इन जो ईविल मैन है, जो शैतान की ओर से हैं, जो कई रूप से हमारे जीवन में आने की कोशिश करते हैं, आत्मिक रूप से आपको और मुझको अटैक करने की कोशिश करते हैं। हबक्कूक की किताब, उसका भी जरा देख लेते हैं। हबक्कूक और उसका पहला अध्याय और उसका आठ पद, यहाँ पर भी हम कुछ भेड़े के बारे में पढ़ सकते हैं।
उनके घोड़े चीतों से भी अधिक वेग चलने वाले हैं और साँझ को अहेर करने वाले हुंडारों से भी अधिक क्रूर हैं। उनके सवार दूर दूर कूदते फांदते आते हैं। हाँ, वे दूर से चले आते और आहेर पर झपटने वाले उकाब की नाई झपट्टा मारते हैं। ये वो भेड़ है, भेड़िए हैं, हुंडार हैं, जो लोगों को नाश करते हैं। अब प्रभु यीशु मसीह ने क्या कही जरा उसके बारे में हम देख लेते। प्रभु यीशु मसीह की जो बात है भेड़ी के बारे में, मत्ती उसका सात अध्याय पंद्रहवां पद, मत्ती उसका सात अध्याय और पंद्रह पद, यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, चौदह से मैं आपके लिए पढ़ूँगा। क्योंकि सकरा है वह फाटक और कठिन है वह मार्ग जो जीवन को पहुंचाता है, और थोड़े हैं जो उसे पाते हैं। झूठे भविष्यद्वक्ताओं से सावधान रहो, जो भेड़ों के भेष में तुम्हारे पास आते हैं, परंतु अंतर में फाड़ने वाले होते हैं। यही बात हमने यहेजकेल बाईस सत्ताईस में पढ़ा है ना। उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे। क्या झाड़ियों से अंगूर या ऊँट कटारों से अंजीर तोड़े जाते हैं? तो यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह कहते हैं झूठे जो भविष्यवक्ता हैं, झूठे जो टीचर्स हैं, फॉल्स टीचर्स हम कहते हैं, झूठी भविष्यवक्ताओं से सावधान रहो जो भेड़ों के भेष में तुम्हारे पास आते हैं, परंतु अंदर से क्या है, फाड़ने वाले हैं। वो भक्ति का भेष तो धारेंगे, लेकिन वो चुपके चुपके हमारे चर्चेस के अंदर, हमारी कलीसिया के अंदर आएँगे और वो हमारे विश्वासी भाई बहन को आत्मिक रीति से गिराएँगे, नाश करेंगे, फाड़ेंगे। ये मतलब यहाँ पर हम देखते हैं और प्रभु यीशु मसीह इस बात के बारे में बहुत कुछ कहते हैं। चलिए और हम इनके बारे में देखते हैं। मत्ती उसका दस अध्याय और सोलह पद, मत्ती उसका दस अध्याय और उसका सोलह पद। देखो मैं तुम्हें भेड़ों की तरह भेड़ियों के बीच में भेजता हूँ, इसलिए सांपों की तरह बुद्धिमान और कबूतरों की तरह भोले बनो। परंतु लोगों से सावधान रहो, क्योंकि वे तुम्हें सभाओं में सौंपेंगे और अपने आराधनालयों में तुम्हें कोड़े मारेंगे। तो क्या है, हम कहाँ पर हैं? भेड़ों की तरह भेड़ियों के बीच में भेजते हैं। ये संसार में जो लोग हैं ज्यादातर हम देखते हैं भेड़िए के रूप में ज्यादा पाए जाते हैं। भेड़ मतलब सब लोग ऐसे नहीं, लेकिन जो ईविल मैन है, जो आतंकवाद फैलाते हैं, आत्मिक रूप से लोगों को गिराना मांगते हैं, झूठे भविष्यवक्ता, झूठे टीचर्स, झूठे शिक्षक बाइबल की गलत शिक्षाओं के द्वारा वो लोगों को नाश करना मांगते हैं, इसलिए वो भेड़ियों के रूप में देखा जाता है। लूका उसका दस अध्याय और तीन पद, लूका उसका दस अध्याय और तीन पद में भी हम कुछ देखते हैं। चलिए मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। लूका दस और उसका तीन, जाओ जाओ देखो मैं तुम्हें भेड़ों के समान भेड़ियों के बी, बीच में भेजता हूं। इसलिए न तो बटुआ, न झोली, न जूते लो और न मार्ग में किसी को नमस्कार करो। जिस किसी घर में जाओ पहले इस कहो इस घर में कल्याण हो। तो कहने का मतलब हम जब रहते हैं इस संसार में तो कई लोग हमें नाश करने की कोशिश करेंगे। हो सकता है नुक्ताचीनी कर नुक्ताचीनी करें, कानाफूसी करें, हमारे विरोध में झूठी झूठी बातें बोले, पुलिस स्टेशन हमारे विरोध में जाए, मतलब हमें पता नहीं कि क्या कर सकते हैं वो। तो ये वो लोग हैं जो भेड़ियों के समान हैं। अच्छा, भेड़ों की क्लोथिंग में भेड़ों के समान ऐसे क्लोथ कपड़े पहन लेंगे, बाहर से तो खूब अच्छा दिखेंगे, बहुत धर्मी लोग हैं, हैं, बहुत पायस हैं, और ब्रदर प्रेज द लॉर्ड बोलेंगे, या बाय द वे मैं ये बोल रहा हूँ कि सब लोग ऐसे नहीं है, लेकिन कुछ लोगों से हमें सावधान रहना है। इसीलिए मैंने आपके लिए कहा यहाँ पर जागते रहो क्योंकि भेड़िया आ रहा है और वो हमें नाश करेगा यदि हम जागते न रहें परमेश्वर के वचन के आधार पर, पवित्र आत्मा की अगुवाई में, पवित्र आत्मा के कंट्रोल में यदि हम जागते न रहें तो भेड़िया हमें, शैतान हमें कभी भी काट सकता है, नाश कर सकता है। तो वे ये लोग हैं जो इविल मैन हैं। बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छा अच्छी बात है हमारे लो, लोगों के बीच में, लेकिन कुछ हैं जो हमें नाश करने के लिए सोचते रहेंगे। यूहन्ना उसका दस अध्याय और बारह पद, यूहन्ना उसका दस अध्याय और बारह पद में क्या लिखा हुआ है? यहां पर लिखा हुआ है, मजदूर जो न चरवाहा है और न भेड़ों का मालिक है, भेड़िए को आते हुए देख भेड़ों को छोड़कर भाग जाता है और भेड़िया उन्हें पकड़ता और तितर बितर कर देता है। वह इसलिए भाग जाता है कि वह मजदूर है और उसको भेड़ों की चिंता नहीं। यहां पर प्रभु यीशु मसीह जो इसका संदर्भ है वो बता रहे हैं कि मैं अच्छा चरवाहा हूं, ऐसा वैसा नहीं, मैं अच्छा चरवाहा हूं। चरवाहा नहीं सिर्फ नहीं, लेकिन अच्छा चरवाहा जो भेड़ के भेड़ भेड़ के लिए अपने प्राण देता है। जो बुरा चरवाहा है वो क्या करता है, भेड़िए को आते देख, उसे पता है कि भेड़िया अब क्या करेगा, अटैक करेगा शीप पर। भेड़िया जो है वो भेड़ों पर अटैक करता है और उनको पकड़ के ले जा करके फिर उनको नष्ट करके खाता है या जो भी है।
तो ये भेड़िया जो है वो शैतान के रूप में हमारे सामने आ सकता है आ, नष्ट करने के लिए। ऐसे ऐसे रूप जो धर्मी लोग के बीच में, जैसे कि बहुत अच्छा ऊपर से तो धर्मी दिखता है लेकिन अंदर से भेड़िए का रूप लेकर के वो शायद आए। और इसी प्रकार से तिमोथी में भी हम इसी के बारे में देखते हैं कि हमें ऐसे लोगों से होशियार रहना, सावधान रहना है जो भेड़िए, भेड़ का रूप बना करके असली में भेड़िए बन करके हमारे बीच में, हमारे चर्चेज में, हमारी कलीसिया में, हमारे परिवार में, विश्वासियों के बीच में कभी-कभी आ जाते हैं। पहला तिमोथी उसका पहला अध्याय और उसका 18 से 20 पद, 19 से 20 पद। पहला तिमोथी उसका पहला अध्याय और उसका 18 से 20 पद हम देख लेते हैं। हे पुत्र तिमोथियस, उन भविष्यवाणियों के अनुसार पहले तेरे विषय में की गई थी, मैं ये आज्ञा सौंपता हूं कि तू उनके अनुसार अच्छी लड़ाई को लड़ता रह और विश्वास और अच्छे उस अच्छे विवेक को थामे रह, जिसे दूर करने के कारण कितनों का विश्वास रूपी जहाज क्या हो गया, डूब गया है। उन्हीं में से हुमिनियस और सिकंदर है, जिन्हें मैंने शैतान को सौंप दिया कि वे निंदा करना ना सीखे। ये कुछ लोग हैं जो चर्च में भेड़िए के रूप में आ जाते हैं, हालांकि वो भेड़ का रूप लेकर के भेड़िए के समान एक्ट करते हैं, हमारे विश्वासी भाई बहन को नष्ट करते हैं, गलत टीचिंग देते हैं। और इसलिए उस तिमोथी बोलता है कि ह्यूमिनियस जो था वो ऐसा ही एक व्यक्ति था। दूसरा तिमोथी उसका तीन और आठ पद, दूसरा तिमोथी उसका तीन अध्याय और आठ पद, यहाँ पर हम देखते हैं परमेश्वर के वचन में बहुत साफ रीति से लिखा गया है, और जैसे यन्नेस और यम्ब्रेस ने मूसा का विरोध किया था, वैसे ये भी सत्य का विरोध करेंगे। ये तो ऐसे मनुष्य है जिनकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है और वे विश्वास के विषय में निकम्मे ठहरे। इसलिए हमें ऐसे लोगों से जो चुपके चुपके हमारे चर्च में, कलीसिया में आते हैं और कुछ बाइबल वर्स शायद सीख लिया होगा या कुछ भाषा ऐसे बोल दिया होगा, रिलीजियस भाषा, भाषा जिसे कहते हैं, लेकिन अंदर से वो भेड़ को फाड़ने वाले होते हैं, विश्वासियों को नष्ट करने वाले होते हैं। चलिए और मैं आपके लिए पढ़ देता हूं दूसरा तिमोथी उसका दूसरा अध्याय 16 से 17 पद। दूसरा तिमोथी उसका दूसरा अध्याय 16 से 17 पद में आपके लिए पढ़ देता हूं। पर अशुद्ध बकवास से बचा रहे, क्योंकि ऐसे लोग और भी अभक्ति में बढ़ते जाएंगे और उनका वचन सड़े घाव की तरह फैलता जाएगा।
हुमिनियुस और फिलितुस उन्हीं में से है जो यह कह करके पुनरुत्थान हो चुका है, सत्य से भटक गए हैं और कितनों के विश्वास को उलट पुलट कर देते हैं। ये बहुत बहुत होशियार रहने की जरूरत है मेरे प्रियो, विशेष करके ये ऐसे लोग जो रिलीजियस सेरेमनी में आ करके विशेष करके विश्वासियों का विश्वास नष्ट करने की कोशिश करते हैं। प्रेरितों के काम और उसका 20 अध्याय और उसका 28 से 30, प्रेरितों के काम उसका 20 अध्याय और उसका मैं पढ़ूँगा 28 से 20 पद। हमें बहुत होशियार रहना है ऐसे लोगों से, इसलिए अपनी और पूरे झुंड की देखरेख करो जिसमें पवित्र आत्मा ने तुम्हें अध्यक्ष ठहराया कि तुम परमेश्वर की कलीसिया की रखवाली करो, जिसे उसने अपने लहू से मोल लिया। मैं जानता हूँ कि मेरे जाने के बाद फाड़ने वाले भेड़िए तुम में आएँगे जो झुंड को ना छोड़ेंगे। तुम्हारे ही बीच में से भी ऐसे ऐसे मनुष्य उठेंगे जो चेलों को अपने पीछे खींच लेने को टेढ़ी मेढ़ी बातें कहेंगे। इसलिए जागते रहो और स्मरण करो कि मैंने तीन वर्ष तक रात दिन आँसू बहा बहा कर हर एक को चेतावनी देना ना छोड़ा। कितना साफ रीति से यहाँ पर इन भेड़ियों के विषय में यहाँ पर आ, लिखा गया है, जागते रहो, ये फाड़ने वाले भेड़िए हैं, ये फॉल्स टीचर्स हैं। आजकल आपने देखा होगा कि यूट्यूब में ढेर सारे टीचिंग्स आ रहे, ये टीचिंग्स है प्रॉस्पेरिटी का, अगर आप जो भी मांगो यीशु मसीह के नाम में आपको मिल जाएगा, गाड़ी मांगो गाड़ी मिल जाएगा, ये मांगो धन दौलत में, ये फॉल्स टीचिंग है। परमेश्वर अपनी ओर से आशीष देता है, खुशी की बात। कुछ लोग ट्रिनिटी का डिनाई करते हैं, कुछ लोग त्रिएक परमेश्वर को नहीं मानते, बोले सिर्फ एक ही है यीशु मसीह और कोई नहीं है, पवित्र आत्मा नहीं है, पिता नहीं है, सिर्फ एक ही है। ये फॉल्स टीचर्स है। एक और है जो बोलते हैं कि परमेश्वर का जो वचन है बाइबल, वो पूरा वर्ड ऑफ गॉड नहीं है, कुछ है उसमें कुछ नहीं है। ये फाड़ने वाले भेड़िए हैं जो हमारे बीच में आ जाते। कुछ लोग बोलते हैं भाई शादी मत करो आ, आ, और प्रभु को अपना जीवन दो। वेल चलो ये तो अच्छी बात है, लेकिन ये ऐसी ऐसी शिक्षा देंगे जो परमेश्वर के वचन के अनुसार नहीं है। कुछ लोग बोलेंगे सिर्फ बपतिस्मा ले लो और तुम क्रिश्चियन बन जाओगे, और कुछ लोग ये बाइबल ऐसे कोट बिल्कुल कॉन्टेक्स्ट से, संदर्भ से निकाल करके वो कोट करेंगे। Your witness उनमें से एक है, है? और भी साइंस एंड द बाइबल, कुछ लोग ऐसे हैं जो क्रिश्चियन साइंस के बारे में विश्वास करते। तो ऐसे ऐसे भेड़ियों से सावधान रहिए प्रियो, हैं?
जैसे मैंने आरंभ में कहा कि ये जो भेड़िए आते हैं बहराइच में, जो अभी भी कोशिश कर रहे हैं सरकार कि उनको उस भेड़, उन भेड़ियों को पकड़े ताकि और लोगों की जान न लें। अभी तक तो उन्होंने दस की ले ली, लेकिन आत्मिक रीति से हमें इन भेड़ियों से सावधान रहना है। झूठे भविष्यवक्ता, झूठे शिक्षक, कानाफूसी करने वाले, परमेश्वर के वचन को ना मानने वाले, आ, गुस्सा करने वाले, उल्टी सीधी टीचिंग देने वाले और फाड़ खाने वाले। इसीलिए लिखा हुआ है कि मैं तुम्हें भेड़ियों के बीच में भेजता हूं। ये जो ईवल काम करते हैं, बुरा काम करते हैं, हमें इनसे होशियार रहना है। इसलिए बहुत जरूरी है कि होशियार रहने के लिए हमें परमेश्वर का वचन अध्ययन करना है, उस पर मनन करना, उसके अनुसार चलना, उसको सिखाना है। जैसा कि एज़रा ने किया था कि उसने परमेश्वर के वचन को अपने मन में रखा, उस पर अध्ययन किया, उसकी आज्ञा माना वचन का, और दूसरों को सिखाया, चिताया। और पौलुस ने भी तीमुथियुस को ये बा, बात बताई कि होशियार रहो ऐसे लोगों से जो चर्च में आकर के दबे पांव आकर के वो विश्वासियों को नष्ट करेंगे। सो मेरे प्रियो, जागते रहो, होशियार रहो। भेड़िया इधर उधर घूम रहा है कि किसको फाड़ का है। शैतान देख रहा है कि किस विश्वासी को फाड़ का। इसलिए आपको और मुझको सतर्क रहना है और पवित्र वचन की आत्मा की जो तलवार है उससे हमें उस भेड़िए को मारना है और पवित्र आत्मा के कंट्रोल में नियंत्रित रहना है। परमेश्वर हमारी इसमें अगुवाई करे।